हेलो गाइज, आज हमारे पास है class 12th UP BOARD के 2018 सामान्य हिंदी प्रथम प्रश्न पत्र का पेपर। और इस चीज़ को मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ कि इसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस आए थे, कैसा पैटर्न था, इन सब सारी चीज़ों को बताऊंगा। और साथ में मैं आप सभी को एक चीज़ बता दूं कि ये जो 2018 का पेपर है ये 2022 के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जो आपका पेपर होता है इनमें से क्वेश्चन प्रति तीसरे वर्ष लगभग रिपीट किए जाते हैं। तो यहाँ पर 2018 का पेपर 20 में रिपीट हुआ होगा, 20 के बाद में या फिर 22 में इस चीज़ का नंबर है, यानी कि इस साल ये जो 2018 का पेपर है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो यहाँ पर क्या है कि सबसे पहली बात तो आपको बता दूं कि जो हिंदी का होता है पेपर वो दो पेपर होता है, एक सामान्य हिंदी प्रथम प्रश्न पत्र जो कि यहाँ पर है और दूसरा है द्वितीय प्रश्न पत्र। तो इसका वीडियो हम अगला वीडियो लाएंगे जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से जाकर आप उसको देख लीजिएगा। बात करेंगे इस प्रथम प्रश्न पत्र की। सबसे पहले तो इसका जो समय होता है वो 3 घंटे 15 मिनट का होता है और पूर्णांक आपका 50 अंक का होता है। उसके बाद में निर्देश में सबसे पहले आपको पढ़ लेना है। अभी से आप जान लीजिए कि प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया जाता है, ठीक है। तो 15 मिनट आप अपने इस पूरे प्रश्न पत्र को पढ़ लीजिए। इनमें जो क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आते हैं कि कौन सा करना है कौन सा नहीं करना है, ये चीज़ें अगर समझ में नहीं आती हैं तो वहाँ पर जो टीचर्स हैं उनसे आप इस चीज़ को पूछ भी सकते हैं इस समय में, ठीक है। ये चीज़ें हो गई। उसके बाद में अब यहाँ पर आ जाता है आपका पहला नंबर क्वेश्चन। तो यहाँ पर पहला नंबर क्वेश्चन जो है इसमें 5 क्वेश्चन है। पहला का नंबर, का नंबर क्वेश्चन कह रहा है आखिरी चट्टान की रचना विधि है। तो इसमें जो आपका होगा उस पर आपको टिक लगाना होगा। तो यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसको आप पूरा तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद में अगर हम खा नंबर क्वेश्चन पर आएँ तो खा नंबर क्वेश्चन कहता है आलोचना साहित्य से संबंधित कृति है। अब यहाँ पर आपका विकल्प दिया गया है, जो सही विकल्प होगा उस पर आप टिक लगाएंगे। तो इसको भी आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेंगे। उसके बाद में गा नंबर क्वेश्चन है पाणिनिकालीन भारत शोध प्रबंध है। अब यहाँ पर 4 विकल्प दिए गए हैं, इनमें आपका सही है एक, उस पर आपको टिक लगाना है। उसके बाद में आपका घ नंबर क्वेश्चन कहता है वसुधा नामक पत्रिका का संपादन प्रकाशन किया था। अब यहाँ पर आपको 4 विकल्प दिए गए हैं, जो विकल्प सही होगा उस पर आपको सही टिक लगाना होगा। उसके बाद में आपका आ जाता है अंगा नंबर क्वेश्चन, ये कहता है दीप जले शंख बजे के लेखक हैं। अब यहाँ पर 4 विकल्प दिया गया है, जो सही विकल्प होगा उस पर आप टिक लगा लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको 5 क्वेश्चन देखने को मिले, इन सारे पांचों क्वेश्चन को आपको तैयार कर लेना है। उसके बाद में अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर आ जाएगा सेकंड नंबर क्वेश्चन। अभी तक ये जो अंगा तक नंबर तक क्वेश्चन था ये गद्य से था। अब यहाँ पर पद्यांश यानी कि काव्य जो आपका होता है वहां से आपका ये क्वेश्चन उठाया जाएगा। तो यहाँ पर अब फिर 5 क्वेश्चन मिलेंगे। का नंबर देखिए यहाँ पर लिखा है छाया या वादोत्तर काल के कवि हैं। अब यहाँ पर जो विकल्प है दिया गया है इसमें जो सही होगा उस पर आप टिक लगा लीजिए और तैयार कर लीजिए।
उसके बाद में खा नंबर क्वेश्चन कहता है, निम्न में से किन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है। अब ध्यान से यहाँ पर इस क्वेश्चन पर विचार कीजिए। सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है लिखा हुआ है। ऐसे क्वेश्चन आपको फंसाने वाले क्वेश्चन होते हैं। इसमें क्या होगा कि आपको एक ना एक, इसमें तीन ऐसे होंगे जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला होगा और आपको कोई ना कोई जरूर याद होगा कि इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है, तो आप उन पर टिक लगा देंगे। तो ऐसा गलती आपको नहीं करना है। आपको यहाँ पर लिखा गया है नहीं मिला है, तो जिनको नहीं मिला है उन पर लगाना है। तो ये चीज़ विशेषकर ध्यान देना और ऐसे क्वेश्चन पर आपको सावधानी से काम करना है। उसके बाद में ग नंबर क्वेश्चन कहता है, जयशंकर प्रसाद द्वारा व्रज भाषा में रचित काव्य संग्रह है। अब यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, जो सही विकल्प होगा उस पर आप टिक लगा दीजिएगा। यहाँ पर 2018 का पेपर था, यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे मूस जो है वो कुतर दिया है इसको। तो ये आपका हो गया गा नंबर क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन हो गए दूसरे का। अब यहाँ पर ये हमारा घा नंबर क्वेश्चन है, वैदेही वनवास काव्य कृति है। अब यहाँ पर चार विकल्प दिया गया है, जो सही होगा उस पर आप टिक लगाइएगा। उसके बाद में अंगा नंबर क्वेश्चन कहता है, ग्रंथ काव्य संग्रह के रचयिता हैं। यहाँ पर भी चार विकल्प दिए गए हैं, जो सही होगा उस पर आप टिक लगाइएगा। सारे क्वेश्चन ये जो पांचों पांच, यहाँ पर पांच क्वेश्चन थे ये एक एक नंबर के थे, और दूसरे नंबर में ये जो पांच क्वेश्चन थे ये भी एक एक नंबर के थे। तो ये गद्य और पद्य से ये आपका बहुविकल्पीय प्रश्न हो गए पांच पांच, यानी कि दस नंबर यहाँ तक कंप्लीट हो गया। तो विशेषकर ध्यान देना है कि दस नंबर आपका इस बहुविकल्पीय में आता है, उसको आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। उसके बाद में अब यहाँ पर आ जाता है तीसरा नंबर क्वेश्चन। तीसरा नंबर क्वेश्चन कहता है, तीसरे में का नंबर यहाँ पर दिया गया है, तो का नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित अवतरणों में से किसी एक की संदर्भ सहित व्याख्या लिखिए। अब विशेषकर ध्यान देना है कि जब यहाँ पर जैसे देखो, यहाँ पर का में किसी एक का लिखना है, तो यहाँ पर एक ये दिया गया है और सेकंड ये दिया गया है। अब इन दोनों में से एक का आपको संदर्भ सहित व्याख्या लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ विशेष ध्यान देना है कि जिस, जिसका आपको संदर्भ, यानी कि संदर्भ लिखने में आपको क्या करना है कि जब भी आप गद्य का संदर्भ, संदर्भ लिखे तो उसमें आप क्या लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक, जो भी आपका पुस्तक का नाम है, उसके बाद में जिस चैप्टर का नाम है उसको आपको लिखना होता है और जो रचयिता होते हैं उसका उसको लिखना होता है। तो अगर गद्य की आपको यहाँ पर लिखना है तो आपको गद्यांश लिखना है, और अगर पद्य में लिखा गया है उसका आपको हिंदी अर्थ लिखना है तो आपको वहाँ पर पद्यांश लिखना है। तो ये चीज़ विशेष ध्यान देना।
तो यहाँ पर दो में से किसी एक को करना है जो आपको अच्छे से आता होगा, जिसका आपको संदर्भ और और उसका जो पूरा व्याख्या है वो आता होगा, उसको आपको कर लेना है, ठीक। और इसका जो नंबर है वो क्या है, दो नंबर तो आपका संदर्भ में मिलेगा, ठीक है, संदर्भ जब आप लिखेंगे, और पाँच नंबर उसका जब अर्थ लिखेंगे तब मिलेगा। और अगर आप संदर्भ नहीं लिखते हैं तो दो नंबर आपका कट जाएगा। तो ये चीज़ विशेषकर ध्यान देना है कि आपको हर चैप्टर को अच्छे से तैयार कर लेना है और उसके अर्थ को तैयार कर लेना है, रचयिता कौन है उसको तैयार कर लेना है और साथ में चैप्टर का नाम तैयार कर लेना है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो तीसरे का का नंबर में दो थे जिसमें से एक करना था, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद में तीसरे नंबर का ही दूसरा नंबर क्वेश्चन यानी खा नंबर क्वेश्चन है, इसमें क्या दिया गया है, निम्नलिखित में से किसी एक सूक्त की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर ये आपको तीन सूक्त दी गई हैं, इनमें से किसी एक का आपको संदर्भ सहित व्याख्या लिखना है। तो इनमें जो आपको अच्छी तरीके से आता होगा उसको कर लेना है और संदर्भ और व्याख्या, संदर्भ का आपका एक नंबर है और व्याख्या का दो नंबर, कुल मिलाकर तीन अंक का ये हो जाएगा, ठीक। तो ये आपका हो गया तीसरे का खा नंबर क्वेश्चन, इतनी बात हो गई। उसके बाद में अब हम आ जाते हैं अपने चौथे नंबर क्वेश्चन पर। चौथा नंबर क्वेश्चन कहता है, निम्नलिखित अवतरणों में से किसी एक की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। अब अभी तक इधर बात हो रही थी गद्य की, अब इधर आ गया काव्य यानी कि पद्य। तो अब यहाँ पर जब भी आप इसका संदर्भ लिखेंगे तो उसमें लिखेंगे प्रस्तुत पद्य खंड या पद्यांश, ठीक है, ये चीज़ आपको लिखना है। अब यहाँ पर आपको इनमें दोनों में से जो भी आपको अच्छी तरीके से आएगा उसका अर्थ आपको लिखना है और संदर्भ लिखना है, ठीक है। इसका भी जो नंबर है वो है दो प्लस पाँच, यानी दो नंबर संदर्भ का आपका हो जाएगा और पाँच नंबर आपका अर्थ का हो जाएगा। तो इसको आपको इनमें जो बेहतर तरीके से आता होगा उसको आपको कंप्लीट कर लेना है, ठीक है, ये आपका हो गया। उसके बाद में चौथे नंबर का खा क्वेश्चन, जैसे कि ये जो क्वेश्चन था चौथे का का था, अब यहाँ पर आ जाएंगे चौथे के खा नंबर क्वेश्चन पर। इसमें भी दिया गया है निम्नलिखित सूक्तियों में से किसी एक की संदर्भ सा संदर्भ व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर तीन सूक्ति दी गई है, इनमें से जो आपको बेहतर तरीके से आता होगा उसको आपका अर्थ लिखना है और उसके बाद में उसका संदर्भ लिखना है। तो संदर्भ का एक नंबर है, व्याख्या का दो नंबर है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद में पांचवें नंबर क्वेश्चन पर आ जाएंगे। यहाँ पर लिखा गया है निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी रचनाओं का उल्लेख कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर तीन दिए गए हैं, तीन में से किसी एक का लिखना है। पहला कन्हैयालाल मिश्र, प्रभाकर, हरि हरिशंकर परसाई और डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो इन तीनों में से जिनका आपको अच्छी तरीके से जीवन परिचय और यहाँ पर लिख, लिखा गया है साहित्यिक परिचय, ठीक है, तो साहित्यिक परिचय आप उनका जानते हैं जिनका बेहतर तरीके से, उनका आप अच्छी तरीके से लिखेंगे, ठीक है। तो ये आपका हो गया।
उसके बाद में यहाँ पर लिखा है निम्नलिखित में से किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी कृतियों का उल्लेख कीजिए। ठीक, एक चीज़ यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर जब आप साहित्यिक परिचय लिखेंगे तो आपका दो नंबर बनेगा, ठीक, और जब उनके रचनाओं को लिखेंगे तब दो नंबर बनेगा, और कुल मिलाकर चार नंबर के होंगे। तो विशेषकर ध्यान दीजिएगा, केवल साहित्यिक परिचय लिखकर आप भागेंगे नहीं, आपको रचनाएं भी लिखनी होंगी, तभी आपको यहाँ पर दो नंबर मिलेगा, ठीक है, नहीं तो कट जाएगा। छठवें नंबर में अब कवि आ गए, जैसे यहाँ पर क्या थे ये, ये हमारे जो गद्य थे उनके थे, अब यहाँ पर ये कवि आ गए, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत और अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी, ठीक है। तो तीन में से किसी एक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी कृतियों को लिखना है, यानी कि उनकी रचनाओं को लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दो नंबर यहाँ पर आपको उनके साहित्यिक परिचय पर मिलेगा और दो कृतियों पर मिलेगा। तो ये चीज़ आपका हो जाएगा। इन दोनों को तो आपको बेहतर तरीके से करना है, ठीक है। उसके बाद में अब आ जाता है सातवां नंबर क्वेश्चन। सातवें नंबर क्वेश्चन में लिखा है लाठी अथवा ध्रुव तारा कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए, ठीक। अब यहाँ पर अथवा लगा लिखा है, अब लिखा है पंच लाइट अथवा बहादुर कहानी पर सारांश अपने शब्दों में लिखिए। तो यहाँ पर जो आपके सिलेबस में होगा उनमें से चाहे ये होगा चाहे ये होगा, ठीक, एक होगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक केवल करना है, चाहे पंच लाइट कर लीजिएगा, बहादुर छोड़ दीजिएगा, या फिर बहादुर कर दीजिएगा, पंच लाइट छोड़ दीजिएगा, ठीक है। और अगर इस ये आपके सिलेबस में है तो या तो लाइट लाठी कर लेना या फिर ध्रुव तारा, यानी कि इन पूरे में से आपको केवल एक करना है, चाहे पंच लाइट चाहे बहादुर चाहे लाठी चाहे ध्रुव तारा, लेकिन विशेष ध्यान देना है जो आपके सिलेबस में होगा वही आपको करना है, ठीक है। तो ये आपका हो गया सातवां नंबर क्वेश्चन। उसके बाद में सातवें का खा नंबर यहाँ पर आ गया। अब यहाँ पर लिखा है स्वपठित नाटक के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर अब यहाँ पर दिए गए हैं क्वेश्चन और इनका उत्तर देना है किसी एक का, ठीक। तो अब देखो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि इसका भी दीजिए, इसका भी दीजिए, इसका भी दीजिए, इसका भी दीजिए और यहाँ पर जितना दिया गया है सारे का क्वेश्चन का आंसर देना, नहीं, यहाँ पर पूरे में से केवल एक का करना है, चाहे इसका कर लीजिए चाहे इसका कर लीजिए, यानी कि पूरे में से केवल एक का करना है। जो आपके सिलेबस में होगा उसका आपको एक उत्तर देना है। चाहे अगर इसको करते हैं तो इसमें से इसको या इसको करना है, इसको करते हैं तो इसमें से इसको या इसको करना है, ठीक है। ये चीज़ विशेष ध्यान देना है, यानी कि हर क्वेश्चन को नहीं करना है, केवल एक क्वेश्चन को करना है, एक में केवल एक है, ठीक है। जो आपके सिलेबस में होगा उसको करना है। तो ये आपका हो गया खा नंबर क्वेश्चन। उसके बाद में अब आ जाता है आपका यहाँ पर आठवां नंबर क्वेश्चन ये कहता है स्वपठित खंड काव्य के आधार पर किसी एक खंड के एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। ठीक है, अब इसमें बहुत सारे यहाँ पर दिए गए हैं क्वेश्चन, यहाँ तक पूरा पीछे तक, यहाँ पर हर एक को नहीं करना है, केवल एक खंड के एक क्वेश्चन को करना है। अब इसमें से जो आपके सिलेबस में होगा, चाहे श्रवण कुमार होगा, चाहे रश्मिरथी होगा, चाहे मुक्तियज्ञ होगा, ठीक है, चाहे त्यागपथी होगा, सत्य की जीत होगा, आलोक वृत्त होगा, ठीक, जो आपके सिलेबस में है, ठीक है, ये आपके जैसे मंडल वाइज यहाँ पर, जैसे जो आपका मंडल में जो सिलेबस में आपके होगा, जैसे जिस मंडल में रहते हैं उसके लिए आपका अलग यहाँ पर जो होगा, जैसे मुक्ति दूत, मुक्ति यज्ञ जो है ये किसी आ, आ, किसी अगले जैसे मंडल का है, फिर उसके बाद में किसी दूसरे मंडल का ये है, किसी तीसरे मंडल का ये है, तो ये चीज़ होता है। ठीक है, तो जो आपके सिलेबस में होगा उसको आपको लेना है और उसमें से जैसे मान लीजिए ये आपका श्रवण कुमार आपके सिलेबस में है, तो इसमें से केवल एक करना है, ये कुछ इस तरीके से। तो ये आपका था पूरा ये जो सामान्य हिंदी प्रथम प्रश्न पत्र का पेपर था वो, जिसको हमने पूरा अच्छी तरीके से यहाँ पर समझा दिया। हर एक क्वेश्चन को आपको रोक रोक कर वीडियो स्क्रीनशॉट ले लेना है और सारे क्वेश्चन को तैयार कर लेना है, क्योंकि ये जो 2018 का पेपर है ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। I hope कि वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में एक चीज़ विशेष ध्यान दीजिए, हमारे पास यहाँ पर हर सब्जेक्ट के पेपर हैं, सभी पर वीडियो पड़ेगा, सारा लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर आप इसके वीडियो को देख सकते हैं। तो बस यहीं पर देते हैं इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।